Hey guys welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ एक गाउन जो कि एक चौदह साल की लड़की के लिए। इसके लिए मैंने यहाँ पर देखिए इस तरह से थोड़ा शिमरी टाइप का फैब्रिक लिया हुआ है। इस गाउन को मैं दो पार्ट्स में कट करूँगी, एक वेस्ट तक का पार्ट और एक उसके नीचे का पार्ट। तो यहाँ पर देखिए वेस्ट तक के पार्ट के लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर एक लाइन मार्क कर रही हूँ। देखिए फ्रंट साइड के टॉप पार्ट के लिए दो लेयर्स मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ। बारह इंच पे मैंने मार्क किया है वेस्ट के लिए और हाफ़ इंच का सीविंग अलाउंस मैंने साथ में दिया है। यहाँ पर देखिए शोल्डर मार्क करूँगी मैं छः इंच पर और साथ में आर्म होल के लिए मार्क करूँगी 5.5 इंच पर। इस तरह से मार्क करने के बाद देखिए इस लाइन को एक्सटेंड कर दूँगी। यहाँ पर पाँच इंच पे मैं मार्क कर रही हूँ। उसके बाद मैं मार्क करूँगी यहाँ पर जो भी हमारा चेस्ट का मेज़रमेंट है उसमें उसका फोर्थ पार्ट। यहाँ पर मार्क करने के बाद हाफ़ इंच का सीविंग अलाउंस दूँगी। उसी तरह से जो वेस्ट का मेज़रमेंट है उसका फोर्थ पार्ट मार्क करने के बाद हाफ़ इंच का सीविंग अलाउंस देके इस तरह से यहाँ इसे ज्वाइन कर लेंगे लाइंस को। यहाँ पर देखिए तीन इंच पे मैं शोल्डर स्ट्रैप के लिए मार्क कर रही हूँ आर्म होल पर। इस तरह से एक इंच की मैं शोल्डर स्ट्रैप ले रही हूँ और इस तरह से आर्म होल कर्व में थोड़ा अंदर साइड करके इस तरह ड्रॉ कर रही हूँ। और स्वीट हार्ट नेक के लिए यहाँ पर देखिए मैं पाँच इंच पे मार्क कर रही हूँ नेक साइड पर और इस तरह से इसे एक शेप दे दूँगी। शेप देने के बाद यहाँ पर भी देखिए हाफ़ इंच का मैं सीविंग अलाउंस ऐड करूँगी इसमें और अब इसे हम कट कर लेंगे। इसके साथ ही हम बैक पार्ट का पोर्शन कट कर लेंगे। बैक पोर्शन जो है वो दो पार्ट्स में कट होगा देखिए इस तरह से, और साथ में मैंने हाफ़ इंच का सीविंग अलाउंस भी दिया है बैक पोर्शन में। ये देखिए इस तरह से बैक पोर्शन मैंने दो पार्ट्स में कट किया है। देखिए इस तरह कट करने के बाद यहाँ पर हम अस्तर को कट करेंगे। अस्तर हम सिर्फ नेक के आसपास जो लगाएँगे उसी को ही कट करेंगे। यहाँ पर देखिए कपड़े की डबल लेयर्स में कपड़े को रख रखा है मैंने यहाँ पर, और इस तरह से यहाँ पर जो हमारा कपड़ा हमने कट किया उसको इस तरह रखकर और इसे कट कर लूँगी। कट करने के बाद देखिए इसको मैं यहाँ हटा रही हूँ और करीबन दो इंच तीन इंच यहाँ पर मैं रखकर और इसे इस तरह से कट कर लूँगी। इसी तरह से हम बैक पार्ट में भी कर लेंगे। यहाँ पर बेसिकली ये हम जो नेक है हमारी उसको फिनिशिंग के लिए इस यहाँ पर हम कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर हमने बैक पार्ट के लिए भी कट कर दिया है और कट करने के बाद यहाँ पर देखिए इस तरह से हम यहाँ इसे रखेंगे और इसे अटैच कर देंगे जो नेक है उसके साथ साथ। यहाँ पर देखिए डेढ़ इंच का मैंने छः इंच लंबा यहाँ पर एक स्ट्रैप काट लिया है और स्ट्रैप कट करने के बाद एक अस्तर उसके साथ इस तरह रख दिया है और दोनों साइड से मैं इसे जॉइन कर लूँगी। इस तरह स्टिच करने के बाद इसे मैं पलट लूँगी। इसको सीधा करने के बाद इस पर मैं आयरन कर दूँगी और आयरन करने के बाद इसको हम अटैच करेंगे हमारे बॉडी से। देखिए इस तरह से जो बॉडीज़ का पार्ट है उसको मैंने सीधा रख लिया है यहाँ पर। इसको मैं शोल्डर से अटैच करूँगी तो देखिए दोनों सीधे पार्ट को एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखने के बाद जो हमने अस्तर कट किया था उसको मैं इस तरह ऊपर रख दूँगी और यहाँ पर मैं इसे अटैच कर लूँगी। अटैच कर दोनों साइड को इस तरह से मैंने अटैच कर लिया है और अटैच करने के बाद इस तरह से हम इसे सीधा कर लेंगे।
सीधा करने के बाद देखिए जो हमारा अस्तर है हम इसे अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे और एडजस्ट करने के साथ ही हम चाहें तो इसमें यहाँ पर सिलाई भी लगा सकते हैं, टॉप स्टिच लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए फ्रंट पार्ट में कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर हम जो बैक पार्ट है उसमें स्ट्रैप्स को अटैच करेंगे तो उसमें भी हम सेम तरीके से स्ट्रैप को अटैच करेंगे। इस तरह से देखिए सीधे साइड पे हम स्ट्रैप के सीधे साइड को इस तरह रख देंगे और ऊपर साइड से हम इस तरह अस्तर जो है हमारा उसको रख देंगे और जो कॉर्नर्स हैं उनसे हम इसे स्टिच कर देंगे। यहाँ पर देखिए हमारी जो स्ट्रैप्स हैं वो अटैच हो चुकी हैं दोनों साइड पर, फ्रंट में और बैक में। और इसके बाद जो फिटिंग की स्टिच है वो यहाँ पर मैं लगा दूँगी इसमें। देखिए फिटिंग की स्टिच लगाने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से रहेगा। इसके बाद अब हम कट करते हैं हमारा स्कर्ट पार्ट को। देखिए स्कर्ट के लिए यहाँ पर मैंने दो लेयर में कपड़े को रख रखा हुआ है। ये फोल्डेड साइड है। फोल्डेड साइड से मैं यहाँ पर देखिए वेस्ट का मेजरमेंट ले रही हूँ, हिप का मेजरमेंट ले रही हूँ, उसके बाद थाई का मेजरमेंट ले रही हूँ और जो हमारी टोटल लेंथ है वो यहाँ पर मैं मार्क कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए इन चारों पॉइंट्स को जो हमने लगाए हैं उस तरह से एक्सटेंड करने के बाद यहाँ पर जो फिटिंग की मार्क है वो यहाँ पर मैं लगा लूँगी। जो भी हमारा मेजरमेंट आता है उसको हम चार से डिवाइड करने के बाद यहाँ पर लगा रहे हैं और साथ में मैं डेढ़ इंच का सीविंग अलाउंस भी यहाँ पर देती जा रही हूँ। जो यहाँ पे फ्रिल का घेरा रखा है मैंने 15 इंच यहाँ पर इसकी मार्किंग मैंने रखी हुई है। देखिए मार्क लगाने के बाद इन सारे पॉइंट्स को इस तरह कर्व लाइन से मैं ज्वाइन कर लूँगी। यहाँ पर देखिए बॉटम साइड में मैं एक इंच ऊपर यहाँ पर मार्क कर रही हूँ ताकि ये जो घेरा है वो गोल रहे। और इसको कट करने के बाद यहाँ पर देखिए जो बैक पार्ट के लिए मैं इसे पार्ट्स में कट कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए मैं क्योंकि यहाँ पे जिप अटैच करूँगी पीछे साइड में, इसलिए जो ओपन साइड है वहाँ पर मैंने एक इंच का गैप छोड़ा है और उसी तरीके से सेम तरीके से पैटर्न को मैंने यहाँ पर कट कर लिया है। यहाँ पर देखिए हमारा स्कर्ट तीन पार्ट्स में है, जो फ्रंट साइड है वो एक ही पार्ट में है और जो बैक साइड है वो दो पार्ट्स में है। तो देखिए इस तरह एक दूसरे को जमाने के बाद मैं इसे साइड से स्टिच कर लूँगी और फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर देखिए जो हमारा टॉप पार्ट है और जो बॉटम स्कर्ट का पार्ट है उन दोनों को मैं अटैच कर लूँगी। यहाँ पर देखिए मैंने स्कर्ट की सिलाई से जो टॉप है उसकी सिलाई को इस तरह साइड की सिलाई को मिलाया है और यहाँ पर देखिए इसको इस तरह से स्टिच कर लूँगी मैं। यहाँ पर देखिए इसे अटैच करने के बाद हमारे गाउन का सिर्फ बैक पोर्शन जो है वो ओपन रह गया है। यहाँ पर हम अटैच करेंगे जिप को और बाकी का जो पोर्शन है उसे स्टिच कर देंगे। ये देखिए बॉटम साइड को इस तरह से फोल्ड करके मैं हेम कर दूँगी और साथ ही जितनी भी आपको लंबी यहाँ पर जिप अटैच करनी है उतना पोर्शन आप खुला छोड़ दीजिए और बाकी का जो पोर्शन है उसे यहाँ पर स्टिच कर दीजिए। यहाँ पर देखिए इस तरह से यहाँ पर मैं जिप अटैच करूँगी और इसके बाद वाले पोर्शन को मैं यहाँ पर स्टिच करके और बंद कर दूँगी।
यहाँ पर भी देखिए बॉटम पार्ट को मैंने हेम कर लिया है। हेम करने के बाद और यहाँ पर जिप भी मैंने अटैच कर ली है। इसके बाद बारी आती है हमारी स्लीव की। तो यहाँ पर देखिए जो कर्व पोर्शन है यहाँ पर हम अटैच करेंगे हमारी स्लीव को। स्लीव के लिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने कपड़े को चार लेयर्स में फोल्ड कर लिया है और फोल्ड करने के बाद ये ऊपर साइड से मैं यहाँ पर मार्क करूँगी दो इंच पर। देखिए यहाँ पर दो इंच पे मैंने मार्क कर लिया और इस लाइन को मैं इस तरह से एक्सटेंड कर लूँगी। एक्सटेंड करने के बाद यहाँ पर हमारे हाथ की जो भी गोलाई है उसका सेकंड पार्ट यहाँ पे मार्क करने के बाद सीविंग अलाउंस मार्क कर रही हूँ। यहाँ पर मैं टोटल लेंथ जो है स्लीव की वो यहाँ पे मार्क कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए जो हम नॉर्मल स्लीव पैटर्न ड्रॉ करते हैं उस तरह से पैटर्न यहाँ पे मैं ड्रॉ करूँगी, लेकिन इस पैटर्न को हमें पूरा नहीं ड्रॉ करना है। जो कर्व पार्ट है वो इतना हमें ड्रॉ करना है, सिर्फ इतना ही। और यहाँ पर देखिए जो हाथ की गोलाई का मेजरमेंट है यहाँ पे मार्क करने के बाद मैं इन दोनों लाइंस को ज्वाइन कर लूँगी और इसको मैं कट कर लूँगी। कट करने के बाद देखिए साइड की जो फिटिंग की सिलाई है मैंने स्टिच कर लिया और बॉटम और जो टॉप का पार्ट है वहाँ पे मैंने उसको हेम कर लिया है। इस तरह से हेम करने के बाद जो कर्व पार्ट है ये देखिए जो सिलाई है मैं सिलाई को जो साइड की सिलाई है उस सिलाई पे रखूँगी और उसके बाद जो जो हमारा कर्व पार्ट है सिर्फ वो कर्व पार्ट को हम यहाँ पर अटैच करेंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ भी मैं इसे पिन से अटैच कर लूँगी और जो दूसरी साइड है दूसरी साइड पे भी एक कर्व जो एक्सटेंड होगा वहाँ तक मैं इसे रखकर और इसे अटैच कर लूँगी। देखिए इस तरह से यहाँ भी इसे अटैच कर लूँगी। कुछ इस तरह से ये स्लीव हमारी रहेगी। देखिए इसको हम स्टिच कर लेंगे और स्टिच करने के बाद जो फाइनल लुक कुछ इस तरह से रहेगा इस स्लीव का। ये गाउन जो है चौदह साल की लड़की के लिए है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इस गाउन का फाइनल लुक कुछ इस तरह से रहेगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Do like, share and subscribe to the channel. Thank you for watching.